तो फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले है राजिस्तान के बारे में जिसे दा लैंड आप किंग्स भी कहा जाता है जो एरिया वाइज हमारे देश का सबसे बड़ा राज्य है जो की पूरे देश का तक्रीबन 10.4% एरिया कबर करता है जिसका अधिवतर हिस्ता थार डेजर्ट का ढखा हुआ है तो राजिस्तान को एक्स्प्लोर करने तथा उसके बारे में अमेजिंग फैक्ट को जानने के लिए एंड तक बने रही है पैक्ट रेंजर के साथ राजिस्तान जो भारत देश के पच्चिम भाग में स्कूष है जाइपूर इस राज्ये की राजधानी है यह राज्य पाकिस्तान के साथ अपना काफी लंबा बॉडर शेयर करता है राज्यस्तान एरिया वाइज पूरे देश का सत्ते बड़ा राज्य है जिसकी आवादी तक्रीबन 8.1 करोर है तथा इस राज्ये की जीडिपी 150 फिलियन उस डॉलर है जो की जीडिपी रैंकिंग में पूरे भारत में आट्पे पायदान पर ख़़ा है तथा इस राज्ये की जीडिपी 50% की ग्रोथ से हर साल बड़ भी रहा है राज्यस्तान का एवरेज एन्वल रेंफॉल 500 मिलीमीटर से भी कम होने के कारण क्रीशी ब्यावसाई यहां एक पूरव ब्यावसाई नहीं इस लिए इस राज्य में पशुपालन मुख्य ब्यावसाई के तौर पर उ उन जैचे महत्यपूर्ण संसाधनों की प्राप्ति होती है इस राज्य में आपको हर जगा बबुल के पेड़ देखने को मिल जाएंगे जो कि जानवरों के लिए प्रमुक खाने का स्रोत है राजस्थान जिसका अधिकतर एरिया रेगिस्थानी होने के कारण पानी यहां क का मुख्षे गड़ियत है जीके लोग वेस्थ नहीं करना करते हैं और हम सबी जानते हैं कि बीना पानी के जिवित रहनात किसी भी सजिव के लिए नामुम्किन है इसलिए इस राज्य में लोगों को रेती से अपने भर्तनों को धोते हुए देखकर चोपने की कोई आभश्थान है अगर खाने पीने की बात करें तो राज्य खान में आपको अनेको वेराइटी के खाने मिल जाएंगे इसमें तज़री एक प्रमुक नाम है इसके अलाबा आपको राज्य खान में राज्य खाली डालबाटी चूर्मा राज्य खानी मालपुआ कड़ी बुंदी लाल मास मोहन मास केसर मलाई लख्टी जलेभी तथा रजगुले खाने को निल जाएंगे राजुस्थान के सब्से प्रमुक शहरों की लिप में जैपूर सब्से बड़ा शहर है इसे दपींग सुटी के नाम से भी जाना जाता है वहाँ शहर राजुस्थान की राजभानी है इसे युलिस को द्वारा वर्ल्ड हरीटेस साइट की दर्जा भी चापते हैं इस शहर में आपको प्राजिन संस्रीटी से लेकर मॉडर्न इंडिया का चज़ देखने को मिल जाएंगे गयपूर में ही पुरे राजुस्थान का एकमात्र एक्टिव नेक्रो रेल शिक्टम मुझूर है गयपूर राजिस्थान का दूस्था सक्षे बड़ा शहर हैं इस शहर के बीचोबीज आपको विशाल महरांगर तीला देखने को मिल जाएंगे इस शहर के अधिकतर घर लीले रंग से रंगे होने के कारण इस शहर को दबलू सिटी के नाम से जाना जाता हैं ज़त्पूर में ही पुरे इंडिया का सब्से बड़ा इंडियान इंडिस्थी मोजिज है उद्यपूर सिटी राजिस्थान का पीचा सब्से बड़ा शहर है जिसे सिटी आप लेक के नाम से जाना जाता हैं जिसके स्थापना 1569 में महाराना उद्यचिन द्वारा किया गया था जो कभी मेवा राजिय की राजधानी हुआ करता था जो आज प्रयटोकों के लिए एक प्रमू उस्थल के रूप में उभरते आया हैं पोटा छेटी राजधान का चौथा सब्से बड़ा शहर है जो चंबल नजी के किनारे पे बसा एक खुक्तुरत शहर हैं जो आबादी के हिसाप से राजधान का तीस्था सब्से बड़ा शहर हैं पूरे देश के अने को समत्रा यहां पर पढ़ने के लिए आते हैं जो इस शहर को एक एजुकेशनल हब के रूप में भर्चान दिलाई हैं तूरिजम के हवाले से राजधान एक संपन्न स्थल हैं जिसके कुछ त्रमुख तूरिस डेस्टिनेशन आगे वीडियो में निंचन किये जए हैं जिसके कुछ तूरिस डेस्टिनेशन दिलाई हैं तो उमीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूले और कमेंट करके बताएं कि आप अगले इस टॉपिक पर वीडियो देखना पसंद करेंगे तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए ध्यन्यवाद तथा मिलेंगे नेक्स वीडियो में सब तक के लिए गुडबाव कर साथ